स्री गड़ेशाय नमा, स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ती भावना यूटूब चैनल पर, आज मैं आपको गणेश चतुर्ती का महावपाय बताने जा रहा हूँ, गणेश चतुर्ती के दिन आप यह वपाय करते हैं, तो आपको विशेश लाम मिलेगा, भगवान गड़ेश चतुर्ती के दिन यह महावपाय करते हैं, उनको विशेश लाम मिलता है, साथ ही आप जो भी उपाय करेंगे, उनका लाम आपको मिलने वाला हैं, गणेश चतुर्ती की कता सुननी चाहिए, भगवान गड़ेश जी को आपको परसाद अरपन करना चाहिए, साथ ही कुछ ऐसी चीज़े हैं, जिनको भगवान गड़ेश के सामने अरपन किया जाए, तो विशेश लाम मिलता हैं, इस दिन कई राषियां ब्यदी भागे साली भी रहने वाली हैं, गणेश जतुर्ती का बरध महिने में दो गणेश चतुर्ती आती हैं, कृष्ण पक्दी की और शुकल पक्दी की दोनों ही गणेश जतुर्ती करेंश जतना, उता हैं, शिद्ध हो जाते हैं इस दिन आप ब्रत भी रख सकते हैं और साधा पूजा भी कर सकते हैं अगर आपके मन में कोई कामना है तो आप संकल पूर्वक यानि आप भगवान के सामने संकल करेंगे कि प्रवु मैं इतने ब्रत करूँगा मेरी मनों कामना पूरी हो आप ऐसा कह करक ब्रत शुरू कर सकते हैं गने चतुरती वाले दिन सुवैस्नान करें उसके बाद में सूर्देव को अरक दें उसके बाद में आपको भगवान गड़ेजी की पूजा करनी है इस दिन आपको बड़ ब्रक की पूजा भी करनी चाहिए बड़ ब्रक और पीपल ब्रक दोनों क पूजा का भी इस दिन विशिश मैत होता है भगवान गड़े जी की जब आप पूजा करें सरपितम उनके सामने आपको दीपक जलाना है दीपक जला करके अपनी मनुकाम न बोलें भगवान जी को रोली का टीका लगाएं थोड़े से चावल लगाएं उसके बाद में आपको क्या चड़ाना है ध्यान से सुने और इस दिन आपको गव माता का पूजान भी करना है दोस्तों गव माता का पूजान आप डेली क्या करें इसका विशिश मैत होता है अगर डेली ना कर सकें तो कुछ ऐसे दिन होते हैं जिनमें गव माता की पूजा का विशिश मैत है जैसे गव माता की पूजान का विशिश मैत होता है इसे हमारी हर कारिशिद हो जाते हैं तो भगवान गव माता की जब आप पूजा कर रहे हूं तो उनके सामने आपको हरी दुरवा हरी दुरवा आपको उनके सामने अरपन करनी है, जब आप दीपक जलाएं तो दीपक में दो लोंग आपको डाल देने हैं, इस बार दीपक जलाते समय आपको लोंग के साथ में थोड़े से तिल भी उसके अंदर डालने हैं, और तिल के लड़ु भगवान को भूग लगाएं, मीठा पान लोंग करके हमगवानj जी को अर्पन करें स्रीजब्यसायनमहमनत्रका जाप करें ऀसके बाद में आप नारियल ओर प्रकाम करें नारियल घर्पन करें उसके बाद में नारियल और केले का तुझत उन 125 गरूप में ले और इसे खाले इसका विशेश मेहत होता है आपकी पुत्रधन की मनुकामन आवश्य पूरी होगी अगर आप यह उपाय करते हैं और इसके साथ साथ आप बच्चों की पढ़ाई के लिए केरियर के लिए प्रतिक काम्यावी के लिए उपाय कर सकते हैं वीडियो को जादा से ज कोमेंट में स्रीकड़े सानमा जरूर लिखें